Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं कोई खाने की रेसिपी नहीं है तो मैं आज दिखाती हूँ मैंने क्या बनाया है पुराने पर्दों से। तो ये है मेरा पर्दा जो ख़राब हो चुके हैं, ये इससे झड़ने लग गया तो मैंने सोचा चलो इसे फेंकने से अच्छा कुछ इसे यूज में ले लें। तो सबसे पहले मैंने इसकी ये वाली पट्टी निकाल दी है और इसे निकालने के बाद मैं ये दूसरा हिस्सा भी निकालूंगी। इसको भी निकाल के फिर मुझे जितने सोफ़े के लिए, इन सोफ़े की लंबाई है तो ये सोफ़े क्या मैंने ऊपर का हिस्सा बनाना था, मगर ये थोड़ा छोटा हो रहा है तो इसलिए मैं, मुझे दूसरा कपड़ा लेना पड़ा। तो अब मैं फ्रिल वाली बना रही हूँ, तो ये मैं फ्रिल इस तरह से बना रही हूँ। पहले मैं कच्चा करूँगी सुई धागे से, जिससे आसानी से बन जाता है। इस तरह से कच्चा करूँगी। ये देखो, ये फ्रिल बन चुकी है इस तरह से। इसे कच, पहले कच्चा कर लो तो आसानी से बन जाती है। तो अब मैंने इसे कच्चा कर लिया है, मैंने फ्रिल बना दी है। अब मैं इसे सिल दूँगी इस तरह से। ये जो मैंने कपड़ा ले रखा है, बहुत ही ईजी तरीका है ये बनाने का और बहुत ही जल्दी बन जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाता इसे बनाने में। एक घंटे में भी, एक घंटा भी नहीं लगा होगा मुश्किल से, इतनी जल्दी तैयार हो गए थे क्योंकि कुछ काम ही नहीं है इसमें और बहुत जल्दी बन गया था। इसे बनाने के बाद मैंने एक टेबल का भी बनाया है, जो मैंने उसकी वीडियो नहीं बनाई है, मगर मैंने बनाया है वो। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि मेरी वीडियो कैसी लगती है। ये है इसका फाइनल लुक, ये देखो। ये साइड में जो ये रखे हुए हैं तो ये भी मैंने पुराने प्लाजो से बनाए हैं, ये साइड में जो रखे हुए हैं। और किस तरह लग रहा है ये सोफ़े का कवर, क्योंकि सोफ़ा कम बेड है तो इसकी नाप का कवर मिलता नहीं है मार्केट में, तो मैंने सोचा चलो इस तरह से बना लें इसको। कैसे लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और साइड में मैंने टेबल का भी बनाया है, ये देखो, क्योंकि पर्दे मेरे पास चार पड़े थे, अभी मेरे पास एक एक्स्ट्रा बचा हुआ है। तो ये देखो इस तरह से पूरा कवर हो गया है। इसके अंदर कुछ भी रखो तो दिखाई नहीं देता है क्योंकि अखबार वगैरह रहते हैं इस पर। तो ये हो गया है, देखने में तो अच्छा लग रहा है। और ये मेरे पास पुरानी बेड शीट थी एक पड़ी हुई, तो मैंने ये जो थी ये ही ये वाला हिस्सा मैंने काट के निकाला है और इसके अंदर मैंने फॉर्म वाली बनाई है तकिया।
तो फॉर्म से और मैंने पीछे चैन भी लगाई ताकि आसानी से जब इन्हें धुलें हम तो आसानी से निकल भी जाएँ। तो ये देखो, इस तरह से लग रही हैं क्योंकि चार ही बन पाई हैं इसमें। बीच से कटी फटी थी चादर तो जहाँ से सही थी मैंने वही हिस्सा निकाल दिया है। और ये पुराने कपड़ों का हम यूज़ कर सकते हैं। तो कैसी लगी ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएँ और शेयर ज़रूर करें। Thank you.